तो यहां पे आप सभी के लिए HyperOS 2.0 के रिगार्डिंग एक और फीचर यहां पे लीक हो चुका है जैसा कि आपको पता हैं यहां पे MTK स्मार्टफोन में आपको Advanced Blur, Advanced Structures के सपोर्ट देखने के लिए नहीं मिलते थे लेकिन यहां पे जो K60 Ultra है उसमें आपको Advanced Structures के सपोर्ट ओफिशली यहां पे देखने के लिए मिलते थे तो यहां पे मेरे पास Stademy K70E है जो यहां पे Mediatek प्रोसेसर पर ही अवेलेबल है लेकिन इसवाल स्मार्टफोन में मुझे जा मैं यहां पे डिस्प्ले और ब्राइटनेस के सेक्शन में जाता हूं सो मुझे यहां पे Advanced Structures का सपोर्ट देखने के लिए नहीं मिलता तो यहां पे इसको शौमी फ्यूचर में एड़ कर सकती है अगर यहां पे शौमी हाइपरोस्ट टूपेंटो में एड़ करना चाहे तो अब इन सारी बातों को दूर रखके मैं आपको एक फीचर Advanced Structures के रिगार इंगी जो शौमी इसको मैं अपने टेलिगाम चैनल पे अलड़ी शियर कर चुका था रेडमी के सेवन्टी अल्ट्रा जो अभी के लिए यहां पे हाइपरोस 1.0.14.0 चाहिना स्टेबल अप्डेट पे रन कर रहा है यू एनन सी एन एक्सम सो इसका यहां पे जो नोटिफिकेशन ब्लर है तो यहां पे जो आपको यहां पे थर्ड पार्टी फोल्डर और आपके ऑफिशल फोल्डर जैसा कि आप इस वाले फोल्डर पे होल्ड करते हैं होल्ड करने पे आपको यहां पे एक ओप्शन मिलता है एड़िट फोल्डर सो एड़िट फोल्डर में आप इसको रेगुलर एंड लाउज एंड एक्सक्सल में कर सकते हैं इन वाले फोल्डर में अभी तक आपको ऑफिशल ब्लर का सपोर्ट देखने के लिए नहीं मिला हैं लेकिन आप यहां पे नोटिफिकेशन में आपको ऑफिशली ब्लर का सपोर्ट मिल चुका है जो यहां पे एडवांश ट्रेक्शर्स 2.0 आपके यहां पे हैं और यह अभी केवल Redmi K70 Ultra में ही रूल डाउट किया गया है और इस वाले डिवाइस में इसलिए रूल डाउट किया गया है क्योंकि Redmi K70 Ultra यहां पे रिसेंटली Xiaomi का लेटेस्ट लॉंच है और यह हमें Redmi K70 Ultra के बाद बाकी के स्मार्टफोन में भी आपको देखने के लिए मिलने आपको कैसे लगा और क्या आप इस वाले फीचर के लिए एक्साइटेड है क्योंकि यह आपको मोर शौमी स्मार्टफोन में Xiaomi HyperOS 2.0 के अपडेट्स के साथ आपको आपके स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलने वाले हैं तो अगर आप यहां पे इस वाले फीचर के देखना चाहते हैं तो